Hi everyone, welcome to cooking with Benazir.
दोस्तों, आज की हमारी रेसिपी है cheese potato pops.
दोस्तों, अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए, और अगर आपको मेरी रेसिपी के बारे में कुछ पूछना है तो मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखकर भेजिए।
तो आइए शुरू करते हैं। cheese potato pops बनाने के लिए मैंने ले लिया है चार आलू, जिसे मैंने बॉईल करके मैश कर लिया है, आधा कप फ्रेश ब्रेड क्रम्स, हरी मिर्ची एक, नमक, mixed herbs, red chilli flakes, तीन से चार कली गार्लिक चॉप किया हुआ, हाफ टी स्पून पेपर पाउडर, दो टेबलस्पून कॉर्नफ्लावर, आधा कप चीज़। इन सारी चीज़ों को हमें अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। हमने इसे अच्छी तरह से मिक्स करके तैयार कर लिया है। हमारे हाथों को हम ग्रीस कर लेंगे ऑयल से। अब हम इसके छोटे-छोटे pops बनाकर तैयार करेंगे। हमें छोटे लेमन साइज़ के pops बनाना है, ज़्यादा बड़े नहीं रखना है इसे, बस इस तरह से, हाँ इस तरह से हमें तैयार करना है। हमने मैदा और पानी की स्लरी बना ली है। हम इसमें pops को डिप करेंगे। उसके बाद हम इसे फ्रेश ब्रेड क्रम्स से कोट करेंगे। आप चाहें तो ड्राइड ब्रेड क्रम्स भी यूज़ कर सकते हैं। हम दोबारा इसे मैदे की स्लरी में डिप करेंगे और फिर इसे ब्रेड क्रम्स से कोट करेंगे। इस तरह से हम सारे potato pops बना करके तैयार कर लेंगे। आइए अब हम इन्हें फ्राई कर लेते हैं। हमने कढ़ाई में तेल गरम कर लिया है। इसमें हम एक एक करके pops डालेंगे। हमें इसे डीप फ्राई करना है। ये देखिए, बस हमें इसी तरह इसे गोल्डन ब्राउन करना है। अब हम इसे टिश्यू पेपर पर निकाल लेंगे। ये देखिए, हमारे potato pops बिल्कुल तैयार है। अब हम इसे टूथपिक्स डालकर सर्व करेंगे।
तो दोस्तों, कैसी लगी आपको मेरी रेसिपी? अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी हो तो आप मेरे वीडियो को प्लीज़ लाइक करें और शेयर करें। तो मिलते हैं मेरे अगले वीडियो में एक और मज़ेदार रेसिपी के साथ। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।